हेलो माई दियर स्टूड़न दिस इस वेकलिटी आप मैस तुड़े वी विल डिस्कॉस एक्ससाइज 13 बी 13 बी आज हम बार ग्राफ बनाना सीखेंगे और बार ग्राफ किस तरह से बनाया जाता है मैंने आपको कल बताया था चलिए फर्स्ट कोशन डिसकॉस करते हैं the following table shows the number of students who secured 19 marks in mathematics in each class इसमें फ्रस्ट कोश्चन में बताया ग्या है कि ये जो टेबल आपको गीवन है इसमें आपको बताया ग्या कि एक धा letter में number of students है इतने students है जिन्होंने 90 marks से जो है वो links अबॉब गेंड है जैसे class 1 के 10 students ऐसे हैं जो 90 से ज्यादा marks लेके आए हैं 2 class में 8 बच्चे हैं और 3 class में 14 हैं 4 में 6 हैं 5 में 8 यानि ये सारे students हैं जो 90 से अबब जो है वो marks लेके आए हैं तो इसको हमें bar graph के रूप में show करना है तो चलिए हम देखते हैं कैसे करेंगे bar graph में show सबसे पहले आपने क्या करना है देखी ये जो ये bar graph है मैंने आव ये बनाया है जो bar graph में जो class है उसको आपने नीचे show करना है और जो number of students है यहाँ show करना है total number of students यानि सबसे ज़्यादा 14 है और सबसे कम आपके कितने हैं 6 है तो आपने क्या करना है 14 की अगोडिंग जो सबसे जादा उसके अगोडिंग आपने नमबर डिसाइट कर लेना और हमेसा जीरो से मेजर करना है जीरो से लेकर 14 तक मैंने माक कर लिया और इसको भी Thursday करेंगे मेजरमिंग में कोई डिफरेंस नहीं है जैसे आपने इसे बार ग्रोप में लिखना है जैसे class 1 के 10 student है तो आपने ये जो आपने number of students रो किया है तो आपने इसको 10 तक ले जाके graph बना लेना है class 2 में 8 तक है तो 8 तक ले जाके graph बना लेना है 3 में आपके कितने 14 है तो 14 के बिलकुल सामने graph बना लेना है इस तरह आपने ये graph बना लेना है ये आपका graph बार graph जो है वो complete हो गया है इसे आप ध्यान से देखिए next हमें question के answer करना है तो आपको question कहा गया है in which class maximum number of students cured more than 90 marks हमें बताना है कि किस class में सबसे ज़्यादा बच्चे जो है 90 marks से अबब लेके आए हैं marks तो आपको इसे देखके ह नहीं पता लग रहा है कि class third में maximum number of students है तो आप answer दे दोगे कि इन third class maximum number of students cured more than 19 marks, 90 marks, okay student, next question है आपका in which class minimum number of students cured more than 19 marks, 90 marks, तो आप यहाँ देखिए, सबसे कम students किस class में है, four class में, in fourth class minimum number of students marks cured maximum than 19 marks, यानि more than 19 marks, 90 marks, okay student, next third question is, in which two classes equal number of students cured more than 90 marks, आप हमें बताना है कि किस class में equal number of students है, आप देख रहो नहीं, यह equal देख रहा है ना आपका, तो कौन-कौन से class है, class two and class fifth, यान class second and fifth class equal number of cured more than 90 marks, okay students, यह तो आपका first question था, अब second question क्या है, second question में भी आप देख रहे हो, second question आपका क्या दिया हुआ है, second question में दिया है, the following table shows the number of comic read by students during the summer vacation, अबे बताना है कि number of students है, यह students का name दिया है, और number of comic read, यानि हमें यह नाम दिया हुआ है students का, कि रमन ने मंदीर, कनिशका, फिर संजीव, फिर कादिर, ठीक है, और कितने जैसे रमन ने कितने पढ़े थे, 8, यहां number of comic read, हमने लिख लिए जीरो से लेके 12 तक हमने आंकित कर किया, क्योंकि maximum 12 है और minimum 4 है, तब 1 से हम करेंगे, 1 to 14 ले गए हैं, तो रमन 8 है, तो 8 तक ले गए, इस त student who read the highest number of comic, highest number of comic, आपको दिख रहा है, किस ने पढ़ा था, कोशकी ने पढ़ा था, तो the highest number of comic read by कनिशका, sorry, कनिशका ने पढ़ा था, ठीक है, next, अब आपको question put up किया गया, how many students read more than 5 comic, कि कितने students है, जिसने 5 से ज्यादा comic पढ़े, कितने student है, 5 से ज्यादा comic पढ़ने वाल क तो कितने student है, 3 students read more than 5 comic, नेम है, रमन, कनिशका एंड संजीव, okay, next, third question, which student read minimum number of comic, minimum number of comic, किस ने रीड कया, किस ने किया, कादिर ने, कादिर ने कितना किया, 4 comic, ठीक है, कादिर ने 4 comic, next, how many more comic did रमन रीर्दा संजीव, हमें बताना है, रमन ने संजीव की तूल ना में कितने comic ज्यादा पड़े, कितने comic ज्यादा पड़े, 1 comic, ना, so, answer is 1, okay, students, और इसी तरीके से आपका third question भी है, third question में है, आपका, कि draw, draw a bar graph to represent the following table, ये table क्या है, vehicle दिया हुआ है, और number of people using it, बताया गया है, कि bus को 10 student यूज करें, car को 8, scooter को 15, motorcycle को 12, और cycle को 9, तो इस से related हमें बार ग बनाना है, ये देखे, मैंने से related बार ग्राफ बनाया है, अब आपको बार ग्राफ आता है, नीचे आपने वहिकल का नेम लिख लेना, और यहां number of people using vehicle, आपने लिखना है, 0 से 15 तक number करके, आपने इस तरह से बना लेना, इस से related आपने question का answer करना है, पहला question है, विच वहिकल is used by maximum number of people, सबसे ज्यादा कौन सा वहिकल यूज किया जा रहा है, नेक्स्ट, second question is, which vehicle is used by minimum number of people, minimum number of people कौन से वहिकल यूज किया जा रहा है, आप देख रहे हो, ना कौन से वहिकल यूज किया जा रहा है, तो bus, bus is the, bus is the, sorry, car is the minimum number of vehicle, okay, car जो है, वो minimum है, क्योंकि car सिफ एट य किया जा रहा है next question है how many people are using different kind of vehicle vehicle हमें बताना है कि कितने vehicle लोग use कर रहे हैं तो इन इन सब का क्या कर देना है add कर देना add करने पर कितना 54 तो 54 people are using different kinds of vehicle okay student hope you understand very well thank you